एवरीवन, welcome back. तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ कुछ ऐसे ब्रेकफास्ट प्रीमिक्स जिसे आपको एक बार बनाना है, उसके बाद आप 15 से 20 दिन के लिए बिल्कुल टेंशन फ्री रहने वाले हैं और फिर उसके बाद आप इसे दो से तीन मिनट में तैयार कर सकते हैं। तो चलें आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ सबसे पहले मैं pohapremix बना रही हूँ। तो उसके लिए मैंने घी लिया है दो चम्मच और जब घी मेरा मेल्ट हो गया था तो उसके बाद मैंने यहाँ पे एक चम्मच डाल दी है राई और जब राई हल्की सी चटकने लगे तब आपने इसमें डालनी है हरी मिर्ची। और हरी मिर्ची जब अच्छे से भुन जाए तो फिर आप इसमें डाल दें करी पत्ता और करी पत्ता को भी फिर अच्छे से आप इसमें भुनने दें और उसके बाद फिर यहाँ पे ऐड कर हल्दी। तो हल्दी को भी हमें थोड़ी देर के लिए अच्छे से भुनने देना है, मुश्किल से आधा एक मिनट के लिए। और उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया था पोहा। बट मेरे से थोड़ी मिस्टेक हो गई थी, आपने उसी घी में ही मूंगफली को भी रोस्ट कर लेना है। मैं यहाँ पे ना भूल गई थी तो फिर मैंने बाद में मूंगफली को रोस्ट करके इसमें ऐड किया है। बट आपने ये गलती नहीं करनी है, आप मूंगफली को उसी में ही रोस्ट कर लें। जब आपने हल्दी डाली है तो हल्दी डालने से पहले आप उसमें मूंगफली को रोस्ट कर लें और जब आपकी मूंगफली रोस्ट हो जाए तब आप उसमें हल्दी ऐड कर दें और पोहा ऐड करके उसको अच्छे से मिक्स कर लें। बस इसी तरह से मैंने मूंगफली भी इसमें ऐड कर दी है और इसको बस अब मुझे लगभग पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे इसको भून लेना है। और जब ये भुन जाएगा ना अच्छे से तो आपको इसकी एक अच्छी सी खुशबू आने लगेगी। और इसी टाइम पर ही आप थोड़ा सा नमक ऐड कर सकते हैं। ग्रीन चिली इसमें ऐड है, अगर आप चाहें तो रेड चिली को अवॉइड कर सकते हैं, या फिर अगर आपको हल्की सी तीखा टेस्ट चाहिए तो फिर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रेड चिली भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो फिर ये देखें जो पोहा है वो मेरा बहुत ही अच्छे तरीके से भुन के रेडी हो चुका है और पोहे का जो प्रीमिक्स है वो तैयार है। अब बस इसको ना बनाने में सिर्फ दो से तीन मिनट लगेंगी, आपको पानी बॉईल करके बना लेना है बस। तो है ना एकदम झटपट से बनने वाला ब्रेकफास्ट। मॉर्निंग में ऐसा होता है कि हम लोग के पास टाइम नहीं होता है, वर्किंग वुमेन जो होती हैं, हाउस वाइफ होती हैं, बच्चों के लिए कुछ समझ में नहीं आता है या टाइम की थोड़ी कमी होती है, तो आप उस जगह पे कोई भी एक दिन आप इस प्रीमिक्स को तैयार करके रख सकती हैं और फिर आराम से इंजॉय कर सकती हैं ब्रेकफास्ट।
इसी के साथ ही अब मैं यहाँ पे दूसरा अपना जो प्रीमिक्स है वो तैयार कर रही हूँ। तो इसके लिए मुझे फिर से कढ़ाई में मैंने दो चम्मच घी ले लिए हैं। आप भी इसी तरह से घी ले लें और जब घी आपका मेल्ट हो जाए तो उसमें डाल दें एक चम्मच राई और राई को डालने के बाद आप इसको अच्छे से थोड़ा चटकने दें और जब राई अच्छे से चटक जाए तो इसमें ऐड कर लें हरी मिर्ची। मिर्ची को भी आपने बहुत ही अच्छे तरीके से लो फ्लेम पे भून लेना है, जलाना नहीं है। इतने अच्छे से भूनना है कि हरी मिर्ची का जो मॉइस्चर होता है वो एकदम से ख़त्म हो जाए। उसके बाद आपने यहाँ पे ऐड कर लेना है मूंगफली। तो मूंगफली आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा रख सकते हैं। और इसी के साथ ही यहाँ पे मैं फिर से थोड़ा सा करी लीव्स डाल दूँगी और इन सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे तरीके से मैं यहाँ पे भून लूँगी। और सॉरी मुझसे स्किप हो गया। यहाँ पे ना आपको चने की दाल और उड़द की दाल भी ऐड करनी है एक एक चम्मच, जो कि आपने घी में भून लेनी है। तो ये देखें, बहुत ही अच्छे तरीके से सारी चीज़ें यहाँ पे मिक्स हो चुकी हैं। दाल वगैरह, मूंगफली है, करी पत्ता, राई और बस अब यहाँ पे ना हम सूजी को बहुत ही अच्छे तरीके से भून लेंगे। आपको फ्लेम हाई नहीं करना है, लो टू मीडियम रखना है, जिससे अगर आप हाई कर लेंगे ना तो सूजी ना जल जाएगी, हमें अपनी सूजी को जलाना नहीं है। और इसी टाइम पर आप ना इसमें ऐड कर सकते हैं नमक। आप चाहें तो नमक जिस वक्त आप बना रहे हैं उस वक्त भी ऐड कर सकते हैं, बट अगर इस टाइम करेंगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। तो बस यहाँ पे नमक ऐड करने के बाद तीन से चार मिनट और भून लेना है और ये देखें, हमारा दूसरा प्रीमिक्स भी एकदम से झटपट से बनके तैयार हो गया। और अब आप इससे कोई भी साउथ इंडियन जो भी रेसिपी ब्रेकफास्ट की स्नैक्स के लिए आप कुछ भी रेडी कर सकती हैं। इडली, उत्तपम, अप्पे, जो आपको बेहतर लगे, डोसा वगैरह आप कुछ भी इससे बना सकती हैं। तो चलें अब हम तीसरा अपना प्रीमिक्स तैयार करते हैं। तो तीसरा प्रीमिक्स के लिए मैंने सिर्फ कढ़ाई में ऐसे ही सूजी को डाल लिया है और अब मैं इसको अच्छे से भून लूँगी। जब ना हमारी सूजी लगभग आधी भुन जाएगी तब मैंने इसमें दो चम्मच ऐड किए हैं घी और जब दो चम्मच घी ऐड करके फिर मैं दोबारा से इसको भूनूँगी। तो पहले हमें ना आधा लगभग सूजी को आधा हमें ऐसे ही रोस्ट करना है, उसके बाद फिर हमें इसमें ऐड करना है घी। तो ये देखें, घी डालने के बाद फिर मैंने यहाँ पे और अच्छे से इसको भून लिया है और लो फ्लेम पे ही इसको आराम से चला चला के घी भी इसमें एकदम से मेल्ट हो चुका है। फिर इसके बाद आप जो भी ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड करना चाहती हैं वो ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड कर सकती हैं। तो आप लोग देख ही रहे हैं कि मेरी सूजी का कलर ना एकदम अच्छे तरीके से आ गया है, सूजी मेरी बहुत ही अच्छे से भुन गई है।
और अब मैंने इसमें बहुत ही बारीक बारीक काजू और बादाम करके डाल दिया है। आप चाहें तो बड़ा बड़ा भी कट कर सकते हैं, बट मैं अपने बच्चों को दूँगी, जैसे कि दानीन को भी, तो वो इतनी बड़ी नहीं है, तो उसी के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे बहुत छोटा छोटा कट किया है। तो आप इस तरह से इसमें ऐड कर दें और इसको फिर रख दें ठंडा होने के लिए। उसके बाद फिर हमें इसमें ना पिसी हुई चीनी ऐड करनी है और ध्यान रखें आपने गरम में चीनी ऐड नहीं करनी है। जब आपकी सूजी बहुत ही अच्छे से ठंडी हो जाए उसके बाद आपने इसमें चीनी ऐड करनी है। तो चीनी ना जितनी आपने सूजी ली है, अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप उसकी दुगनी ऐड कर दें, वरना आप जितनी सूजी ली है उतनी ऐड कर सकते हैं। साथ ही प्रीमिक्स हमारे तीनों बन के तैयार हैं। तो चलें अब मैं बताती हूँ आप लोगों को कि कैसे आपकी ये जो रेसिपी है वो दो से तीन मिनट में बन के तैयार होने वाली है। इसके लिए ना हमें सिर्फ बॉयल पानी चाहिए उबला हुआ, और यहाँ पे मैंने आधा कप लिया है उत्पम का जो प्रीमिक्स है वो, और इसी के साथ ही एक कप मैंने यहाँ पे लिया है पानी, यानी कि उत्पम के लिए हमें दुगना पानी लेना है। आधा कप अगर आपने सूजी ली है तो उसका एक कप पानी लेना है, या एक कप आपने सूजी ली है तो आपको उसके लिए दो कप पानी लेना है। और तीन से चार मिनट के लिए बस आप इसको लिड लगा के एयर टाइट कंटेनर में अच्छे से रख दें और उसके बाद आप देखेंगे कि कितने अच्छे तरीके से सूजी फूल चुकी है। आपका उत्पम बनके बिल्कुल बहुत ही बढ़िया तरीके से दो से तीन मिनट में तैयार है। इसको एंजॉय कर सकती हैं, बच्चों को दे सकती हैं। इवनिंग जो स्नैक होता है, कभी-कभी हमें क्रेविंग होती है, उसके लिए आप ले सकती हैं, ब्रेकफास्ट में ले सकती हैं। मतलब बहुत ही अच्छा ऑप्शन है दो से तीन मिनट में बनने वाला। इसके लिए आपको मेहनत भी नहीं करनी। उसी के साथ ही इसी जो सूजी के प्रीमिक्स को मैंने घोल लिया था थोड़े से दही में, और उसी के साथ देखिए यहाँ पे मैंने इडली को बना लिया है और इसको मैं स्टीम कर लूँगी। और स्टीम करने के बाद आप लोग देख ही सकते हैं, यानी कि एक प्रीमिक्स से आप काफ़ी सारे जो ब्रेकफास्ट रेसिपी होती हैं आप तैयार कर सकती हैं। सिर्फ एक प्रीमिक्स से आप ना इसमें अप्पे वगैरह भी बना सकती हैं। और यहाँ देखें मैंने इडली बनाई है, यकीन माने पाँच से दस मिनट में इडली मेरी बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी थी। और ये देखें एकदम से सॉफ्ट फ्लफ़ी बनी है। बस एक बार आपने मेहनत करनी है, एक से डेढ़ घंटा आपने किचन में देना है, उसके बाद पंद्रह से बीस दिन आप बहुत ही आराम से अपना जो ब्रेकफास्ट होता है, इवनिंग स्नैक होता है, उसको बहुत ही अच्छे से एंजॉय करने वाले हैं, साथ के साथ के साथ आपकी फैमिली मेम्बर्स भी, और आपके बच्चे भी खुश हो जाएंगे और आपने मेहनत भी नहीं करनी है, फटाफट से ये चीज़ें बन के तैयार हैं। तो चले इसी के साथ ही अब मैं बताती हूँ आपको पोहा का कि पोहा आपने कैसे बनाना है। तो ये देखें मैंने यहाँ पे एक कप पोहा लिया है और पोहे के लिए आपने ना उतना ही पानी लेना है जितना कि आपने पोहा लिया है। जैसे कि हमने उत्पम के लिए दुगना लिया था उस तरह से नहीं लेना है। पोहे में हमें सिर्फ उतना ही पानी चाहिए जितना हमने पोहा लिया है।
तो उसी तरह से आपने बॉयल पानी लेना है और एकदम एयर टाइट कंटेनर में आपसे तीन से चार मिनट के लिए इसको छोड़ देना है और उसके बाद आप खुद देखेंगे कि पोहा जो है वो पानी को अच्छे से अब्जॉर्ब कर लेगा और एकदम से फूल जाएगा और बढ़िया आपका खिला खिला पोहा बन के तैयार होने वाला है। अगर आपके बच्चे हॉस्टल वगैरह में पढ़ते हैं तो आप उन्हें भी ये प्रीमिक्स बना के दे सकते हैं, जो कि वो बहुत ही दो से तीन मिनट में बना के तैयार कर लेंगे और बिना झंझट के। के साथ ही तीसरा जो प्रीमिक्स है सूजी का हलवा तो उसका भी मैं आपको दिखा रही हूँ बनाना। इसके लिए ना मैंने हाफ़ कप जो है वो सूजी ली है और फिर से मैंने एक कप बॉयल पानी ले लिया है। तो सूजी की जो भी प्रीमिक्स है उसके लिए हमें दुगना पानी चाहिए। जितनी सूजी है उसका डबल पानी। तो यहाँ पे मैंने हाफ़ कप सूजी ली है, एक कप लिया है पानी। इसको आपने इस मतलब घोल देना है और उसके बाद जैसे कि चीनी घुल जाए आपकी और बस पाँच से सात मिनट के लिए इसको रख देना है। सूजी के हलवे में हो सकता है कि आपको थोड़ा टाइम लगे, पाँच सात मिनट, लगभग दस मिनट तक लग जाए, बट पेशेंस रखना है, आपका हलवा बहुत अच्छे से बन के तैयार होने वाला है। कमेंट बॉक्स में बताइएगा ज़रूर कि आपको ये इंस्टेंट ब्रेकफास्ट रेसिपी कैसी लगी। आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को भी ऑन कर लें, जिससे कि मेरी किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे।